अमायरा अर्जुन का नाम लिखा पढ़कर फूट फूट कर रो पड़ती है। नहीं, अर्जुन नहीं, मैं अर्जुन को कैसे मार सकती हूँ? मैं मुझे मेरी नियति ने कहाँ लाकर खड़ा कर दिया है? एक तरफ़ मेरा अस्तित्व है तो दूसरी ओर मेरा प्यार। तभी वहाँ अमायरा का असली अक्स यानी उसकी लाल परी की परछाई आती है। अमायरा, क्या रोक रहा है तुझे? मेरा प्यार। प्यार? कौन सा प्यार? तुझे लगता है तो दो चार दिन उस लड़के के साथ हंसने को प्यार बोल रही है? प्यार तो तो उससे भी करती थी ना। क्या मिला बदले में? आर्या ने क्या दिया तुझे बदले में? भूल गई तू? और अमायरा ये बात सुनकर पुराने दिनों में लौट जाती है, सालों पहले। अमायरा आर्या को पसंद करती थी, मगर लाल परी और शौर्यांगों का कोई मिलन नहीं था। मगर बावजूद इसके अमायरा चोरी छिपे आर्या को देखने के लिए उसके इलाके में चली जाती थी। काफ़ी बार अमायरा को शौर्य व्रत के आसपास भटकता दिखाई देने पर भी डांट पड़ी थी। हाँ तो क्या हुआ? मैं प्रेम करती हूँ उससे, और प्रेम में कैसे बिरादरी, कैसा कुनबा? हाँ मैं ये भी जानती हूँ कि आर्या को मेरे बारे में कोई खबर तक नहीं है, पर जल्दी ही मैं उसे बता दूँगी। और अमायरा ने आर्या के नाम एक चिट्ठी लिखी और उस तक पहुँचा दी। उस दिन आर्या का जवाब आने वाला था, मगर उससे पहले ही अमायरा को रानी द्वारा सजा सुना दी गई थी। उस सभा में शौर्यांगों के साथ आर्या भी था। आर्या, तुम तो जानते हो ना कि मैं किस इरादे की लड़की हूँ। अमायरा की आँखें आर्या से अपने अस्तित्व के लिए बार बार सवाल पूछ रही थी, मगर आर्या की आँखों में सिर्फ़ नफरत थी, इसलिए अमायरा का दिल बुरी तरह से टूट गया था। तो फिर जब तेरा वह प्यार तुझे मारने के लिए इतनी दूर आ गया है, तो क्या स्तर है प्यार का? खोखला होता है प्यार और कुछ नहीं। उस आर्या की तरह अर्जुन भी खोखला ही निकलेगा, तुम देख लेना। बेवकूफ़ मत बनो और इस बार अपने लिए कुछ करो। ये लो खंजर और अपनी आखिरी बलि देकर मुक्त हो जाओ इस श्राप से। अमायरा अपने अक्स की बात से सहमत हो गई थी। अमायरा ने खंजर उठा लिया और एक लंबी सुबकी लेते हुए जाकर बिस्तर पर सो गई। कल का दिन बहुत मुश्किल होने वाला था। अमायरा और अर्जुन में से एक तो अपनी जान गंवाने वाला था। उधर आर्या ने भी अमायरा को रोकने की ठान ली थी। तभी आर्या के कानों में अर्जुन की आवाज़ पड़ती है और वहाँ अर्जुन आकर खड़ा हो जाता है।
रुक जा आर्या, एक बार रुक जा। अमायरा को ये आर्या मारे, उससे पहले अमायरा का ये अर्जुन उसे गले लगाना चाहता है। क्या मुझे इजाज़त है आर्या? हाँ अर्जुन, जाओ, जाकर मिल लो अपनी अमायरा से।
अगला दिन होता है। अर्जुन अनजान बनकर अमायरा के यहाँ ट्यूशन के लिए जाता है।
मिस, हेलो हेलो मिस, घर में कोई है नहीं क्या जो दरवाज़ा खुला है? मिस, मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है।
पर अमायरा का कोई जवाब नहीं आता तो अर्जुन वहीं बैठ जाता है। वह बैठा हुआ अमायरा का इंतज़ार कर रहा था कि तभी वह दबे पांव हाथ में खंजर लिए पीछे से उसकी ओर बढ़ रही थी। अर्जुन के तेज कानों को अमायरा की आहट आ जाती है, मगर वह अपना नाटक शुरू रखता है। अमायरा अर्जुन के पीछे खंजर उठाती तो है, मगर तभी उसकी हिम्मत जवाब दी जाती है और वह खंजर नीचे रखकर रोने लगती है। नहीं, नहीं, नहीं।
ऐसा नहीं हो सकता, नहीं कर सकती मैं ये।
मिस, क्या हुआ मिस? क्या नहीं हो सकता? आप क्या नहीं कर सकती हो? सब ठीक तो है ना? बाबा, रात को आप मेरे साथ डेट पर थी, मैं किसी से नहीं कहने वाला। आप क्यों इतनी चिंता कर रही है मिस? बस बस, रोना नहीं। देखो, आपको रोता देखूँगा तो मैं भी रोने लग जाऊँगा और रोते हुए मेरी नाक बहने लगती है। <laughs>
हम्म, तुम भी ना रोने भी नहीं दोगी क्या? अर्जुन अमायरा को सीने से लगा लेता है।
हम्म, नहीं, कभी नहीं रोने दूँगा। बस आपको मुझे अच्छे मार्क्स देने होंगे।
ये सुन अमायरा अर्जुन को कस के गले लगाकर उसका माथा चूम लेती है। मुझे तुम्हें कुछ बताना है। I love you पूरे होश में। जानती हूँ तुम्हारा मेरा कोई मेल नहीं है, मगर फिर भी हो गया तुमसे प्यार। जब पहला प्यार हुआ था तब मैं श्योर थी कि वो मेरी गलती थी, मगर आज जब तुमसे मुझे प्यार हुआ है तो मैं श्योर हूँ कि अगर तुमसे नहीं कहूँगी तो वो मेरी गलती है। और हाँ, आप सब अगर मेरे आसपास ही हैं तो मैं ऐलान करती हूँ कि मैं बलिदान के लिए तैयार हूँ, मगर मेरे प्यार का नहीं, मेरे अस्तित्व का। हाँ, मुझे तुमसे बहुत प्यार है अर्जुन। मुझ संग रहकर मुझे ऐसे ही हंसाते रहोगे? बोलो। मगर अर्जुन का कोई जवाब नहीं देता और पलट जाता है। ये देख अमायरा को डर लगता है।
मुझे तुमको एक सच बताना है मायरा।
तुम्हारा जो भी सच होगा वो मेरे सच से कम भयानक ही होगा, इसलिए मैं तैयार हूँ तुम्हारा सच जानने के लिए। Well, actually I have an idea. तुम इस कमरे में जाकर अपना सच सामने लाओ और मैं इस कमरे में जाकर मेरा सच सामने लाती हूँ, और देखते हैं फिर कि हम दोनों में से किसका सच ज्यादा भयानक होगा। और दोनों आमने सामने वाले कमरे में प्रवेश कर दरवाजा बंद करते हैं। माहिरा कटका के साथ गुफा में थी। बाबा, आखिर तुम मुझको कैद में क्यों रखे हुए हो? तुम्हारे कहने पर ही मैंने आर्या को संदेशा देकर उस दिन जमीन पर बुलाया। तांत्रिका कटका बरसों से लाल परी के अस्तित्व की तलाश में भटक रहा था। भटकता हुआ एक दिन वह शहर में आ पहुंचा। उस रात जब अमायरा लाल परी अपना शिकार कर रही थी, तब कटका की नजर लाल होते आसमान की ओर पड़ी और यह देख वह बहुत खुश हुआ।
<laughs> मिल गया सबूत। वो है, वो होती है। लाल आसमान के बारे में लिख रखा है इस किताब में।
कटका अपनी किताब खोलकर पढ़ता है।
हाँ हाँ ये लिखा। जब भी लाल आसमान दिखाई दे, समझना लाल परी पास में ही है और अपनी शक्तियों को बुला रही है। मगर ध्यान रहे, जब आप लाल परी को अपने भरे पूरे रूप में देखना चाहोगे तो आपकी आँखें भी जा सकती है।
ये सुन कटका थोड़ा भयभीत हो जाता है।
नहीं, ऐसे तो मैं कभी उसका चेहरा नहीं देख सकता हूँ। अगर मैं कभी लाल परी को देख ही नहीं सकूँगा तो उस तक पहुंचूँगा कैसे? और आमतौर पर वो इंसानों के बीच आराम से घूमती रहेगी।
कुछ देर में आसमान नॉर्मल हो जाता है और कटका दौड़कर रोशनी वाली जगह पर जाता है, मगर उसे लाल परी नहीं मिलती। अमायरा तो तब तक वहां से जा चुकी थी। कटका अपनी मजबूरी से दिन रात परेशान रहने लगा। वह लाल परी को हासिल करने के तरीके खोजने लगा। आखिर कैसे वो इंसानों के बीच उसकी पहचान कर सके। तभी किताब के एक पन्ने पर उसकी नजर पड़ती है।
ओ, अब समझा।
लाल परी को इंसान अपनी नंगी आंखों से नहीं देख सकते, मगर एक लाल परी तो देख ही सकती है ना। अगर ऐसा है तो मुझे जहर को काटने के लिए एक मीठा जहर तो बुलाना ही पड़ेगा।
कटका का शैतानी दिमाग काम करता है और वह उस जादुई किताब की मदद से लाल परी के देश तक एक लाल तरंग भेजता है। माहिरा अपनी दोस्तों के साथ लाल परी की दुनिया में टहल रही थी कि तभी उसके दोस्त माहिरा को छेड़ने लग। सुना है तेरे दुश्मन तो इंसानी दुनिया में जाकर खूब मजे कर रहे हैं। अरे मजे तो मजे, मैंने तो ये तक सुना है कि वहाँ के लड़कों की दिल धड़कन जान जुबान सब बन चुकी है। क्या बोलते हैं उसे? अरे वो तो वहाँ की हीरोइन बन गई है। अच्छा ही है, जितनी सुंदर वो थी ना, उसे कहीं तो होना ही था। अब यहाँ तो बेचारे की क्या ही कद्र थी, है ना माहिरा? <laughs> सब सहेलियां माहिरा को छेड़कर इधर उधर चली जाती हैं। माहिरा मायरा की ऐश की बातें सुनकर जल भुन चुकी थी। तभी वह थोड़ा आगे टहलती है तो उसे तांत्रिक कटका की भेजी हुई वह तरंग नजर आती है। माहिरा उत्सुक होकर उसे छू देती है और जैसे ही वह तरंग छूती है तुरंत वह परी की दुनिया से इंसानी दुनिया में आ जाती है। माहिरा कटका की गुफा में आ चुकी थी। वह आकर देखती है तो वहां अंधेरी गुफा में कुबड़ा तांत्रिक बैठा हुआ हंस रहा था। माहिरा उसे देखकर क्रोध में भर जाती है और अगले ही पल उसके सामने झुकती है। बोलो मेरे आका। माहिरा एकदम से कटका के वश में आ गई थी, क्योंकि जिस तरंग को उसने छुआ था वह सम्मोहन तरंग थी। ये क्या, मैं चाहकर भी इस पर हमला क्यों नहीं कर पा रही हूँ? कटका माहिरा के हाथ से उसका लाल कड़ा निकाल कर रख लेता है।
ये कड़ा ही है ना कड़ी तुम्हारी दुनिया की। अब अगर तुमको ये वापस चाहिए तो तुमको मुझे लाल परी की शक्तियां लाकर देनी होंगी। मुझे उसका चेहरा भी बताना होगा और उसकी अगली चाल भी, वरना।
नहीं नहीं, मुझे कुछ मत करना। जैसा तुम कहोगे आका, मैं वैसा ही करूंगी। कटका ने लाल परी के दुश्मन माहिरा को ही काबू में करके अमायरा का एक बार फिर से दुश्मन बना दिया था।
तो सुनो, लाल परी जो भी होगी, सबसे पहले हमें उसे शहर के सामने बदनाम करना होगा।
जैसा तुम्हारा हुक्म आका, मैं लाल परी के खिलाफ ऐसी चालें चलूंगी कि शहर में हर कोई लाल परी को कोई मसीहा नहीं, राक्षस मानेगा। और माहिरा अपना शातिर दिमाग लगाना शुरू करती है। जहां मायरा केवल अपना श्राप तोड़ने के लिए बलियां दे रही थी, उसी की आड़ में माहिरा कटका के साथ मिलकर और भी मासूम जानवरों का कत्ल करने के लिए इंसानों को रात के अंधेरे में टॉर्चर भी कर रही थी। इंसानी दुनिया में लाल परी पाप कर रही है, इस बात की खबर शौर्यव्रत देश में भी पहुंच जाती है। शौर्यव्रत देश का मुखिया राजा शाह को इंसानों की बहुत फिक्र हुई। तब उसका बेटा आर्या भी जवान हो चुका था। वह आर्या को बुलाता है।
आर्या, जमीन से खबर आई है कि वहां लाल परी द्वारा मासूम जानवरों को मारा जा रहा है और इंसानों को सताया जा रहा है। अगर ऐसा है तो ये हमारी जाति के लिए शर्म की बात है। तुम तो जानते हो हमारी रगों में किसका खून है, शौर्याग का। और मैं जानता हूं कि शौर्यागों का काम लाल परी का शिकार करना है। बाबा, मैं वहां जाऊंगा और इस पूरी घटना की बारीकी से जांच करूंगा।
आर्या अर्जुन का भेष लेकर धरती पर आ जाता है। जैसे ही वह धरती पर कदम रखता है, माहिरा को खतरे का एहसास हो जाता है। आ, ये क्या?
क्या हुआ?
वो आ गया।
कौन आ गया?
एक शौर्यांग, लाल परी का शिकारी। मैं उसकी गंध पहचान सकती हूँ।
तो क्या वो लाल परी भी उसे पहचान जाएगी?
नहीं, शौर्यांग धीरे धीरे इंसानी फितरत से अपनी पहचान छिपा लेगा और वह लाल परी अभी सारी शक्तियां नहीं हासिल करी है, इसलिए वह शौर्यांग के सामने होने पर भी उसे नहीं पहचान सकेगी।
मगर आया कौन?
शौर्यांगों का सबसे वीर योद्धा आर्या। आसमान की तेज लाल रोशनी को मुनिया देखती है और जंगल की ओर बढ़ती है। तेज लाल रोशनी में से आर्या निकला था। वह जमीन से टकराता है और बड़ा गड्ढा बन जाता है।
आह, इतना तेज भी नहीं गिरना था।
आर्या अर्जुन के भेष में आ जाता है।
चलो बेटा अर्जुन, अब लग जाओ काम पर। कल से मिशन लाल परी शुरू।
अर्जुन शहर के अंदर चला जाता है। तभी माहिरा और कटका आर्या को ढूंढते हुए आते हैं, पर वहां कोई नहीं था। तभी कटका को गड्ढे में फंसा जंगली सुअर दिखता है। माहिरा उस पर हमला करके उसे मार देती है और कटका गड्ढे में कूदकर उसे खाने लगता है। यह नजारा मुनिया देख लेती है और डर के मारे बेहोश हो जाती है। मौका पाकर माहिरा बेहोश मुनिया के गले में दांत काट देती है। अब सबको लगेगा कि लाल परी ने इस पर हमला किया। <laughs> और इस तरह ये पूरी कहानी शुरू होती है। अर्जुन और अमायरा दोनों अपना दरवाजा एक साथ खोलते हैं। अब देखिए आगे क्या अंजाम लेने जा रही है ये कहानी। जल्द देखिए शर्मा राइटर की जुबानी लाल परी केवल anim stories पर। Thank.